Rajasthan विधानसभा चुनाव में hanuman beniwal की Rashtriya Loktantrik Party और chandrashekhar azad की Azad Samaj Party ने हाथ मिला लिया है। अब राजस्थान में आरएलपी और आजाद समाज पार्टी मिलकर दो सौ विधानसभा सीटों पर bjp और congress के उम्मीदवारों को टक्कर देंगे। गुरुवार देर रात दोनों पार्टियों ने गठबंधन का ऐलान किया।
और आवश्यकता थी congress और भारतीय जनता पार्टी को रोकने के लिए मजबूत विकल्प की, तीसरी ताकत की। और आज इन्होंने राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी, जो लंबे समय से हम दोनों के बीच बात चल रही थी, आज गठबंधन की अंतिम मोहर लगाई। इनको धन्यवाद देता हूं कि राजस्थान के जवान, किसान, दलित की पीड़ा को समझते हुए इस प्रदेश को इन दोनों पार्टियों से मुक्त करके और किसान, जवान, दलितों की सरकार राजस्थान में बने।
बेनीवाल ने जोर दिया कि दोनों दल एक परिवार की तरह चुनाव लड़ेंगे। आरएलपी और आजाद समाज पार्टी उन मतदाताओं को अपने पाले में लेंगी जो सत्तारूढ़ congress और विपक्षी bjp दोनों के विरोधी हैं और किसी विकल्प की तलाश में हैं। आरएलपी और आजाद समाज पार्टी के गठबंधन का असर राजस्थान में कई विधानसभा सीटों पर पड़ने की पूरी संभावना है। राज्य की चुनिंदा सीटें हैं जहां बेनीवाल और चंद्रशेखर की पकड़ मजबूत दिखाई देती है। बेनीवाल का किसान और जाट बाहुल्य सीटों पर तो chandrashekhar azad का दलित बाहुल्य सीटों पर अच्छा खासा दबदबा माना जा सकता है। ऐसे में इन सीटों पर यह गठबंधन congress और bjp को मुश्किल में डाल सकता है। राजस्थान में फिलहाल बेनीवाल की आरएलपी के तीन विधायक और एक सांसद हैं। चंद्रशेखर रावण ने बेनीवाल की इस मौके पर खूब तारीफ की और कहा कि वो लड़ते समय जाति या धर्म नहीं देखते।
hanuman beniwal लंबे समय से इस क्षेत्र को लड़ की समस्याओं को लड़ रहे हैं और कहीं कोई ऐसा मौका नहीं जहां bjp congress के लोग तमाशबीन बने हुए थे जनता के हितों के लिए, वो लड़ाई को मैदान में लड़ रहे थे। इसके लिए वो धन्यवाद के भी और उनकी पूरी टीम, हम उनका दिल की गहराई धन्यवाद करते हैं कि वो इस लड़ाई को लड़ रहे थे। अब ये लड़ाई क्योंकि इलेक्शन का दौर आ गया और आगे बढ़े।
खास बात यह है कि आजाद समाज पार्टी ने राजस्थान की सत्रह सीटों पर पहले ही अपने उम्मीदवार उतार दिए हैं। इधर बेनीवाल लंबे समय से राजस्थान में दूसरी पार्टियों के साथ गठबंधन कर थर्ड फ्रंट की संभावनाएं तलाश रहे हैं। इस बाबत उनकी नजदीकियों की खबरें आम आदमी पार्टी से भी आई थीं, लेकिन आम आदमी पार्टी प्रदेश में अकेले ही चुनाव लड़ने जा रही है। पार्टी ने राज्य में तेईस उम्मीदवारों की पहली सूची भी जारी कर दी है। Chunav Aaj Tak.